हेलो एवरिवन एक बार फिर से वेलकम है आप सभी का मेरे चैनल में आज मैं आपके साथ बिना तेल के बनने वाले बहुत ही टेस्टी हेल्दी से नास्ता की रेसिपी सेयर करने जा रही हूँ इस नास्ता को बनाना बहुत आसान है बहुत ही जटपट से ये नास्ता बनकर तयार हो जाता है बहुत ही कम सामानों में और साथी में ये बहुत ही ज़्यादा हेल्दी भी बनकर तयार होता है, क्योंकि हमने इस नास्ता को बनाने के लिए बिल्कुल भी तेल का इस्तमाल नहीं किया है, और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी भी बनकर तयार होता है, मेरी गारंटी है कि अगर आपने इस नास्ता को ए तो यहां पर मेजर्मेंट के लिए घर की कोई भी कटोरी कप या फिर ग्लास सेट कर लीजेगा उसी से मेजर्मेंट करिए का ताकि आपका नास्ता बहुत ही ज्यादा पर पर्फेक्ट बन कर तैयार हो और यहां पर आप मोटी वाली बारिक वाली किसी भी सूजी का इस्तमाल क कर सकते हैं क्योंकि हमें इसे ग्राइंड करना है अब मैंने यहां पर आधा कटोरी चूड़ा ले लिया है तो फ्रेंट्स हमने जितना सूजी लिया है उसका आधा में चूड़ा लेना है तो यहां पर आधा कटोरी चूड़ा हम इसमें डाल देंगे साथी में हम इसमें एक बहुत जादा बढ़िया बन तयार होगा और अगर तोड़ी सा खट्टा पन आपनी का डाय गरेगा तो कोुशिश करिगा की प्रेश्तौी का इस्तमाल करें अब हमें तोड़ा सा पानी डाल गए लग बहुत दो से तीन पानी मैं कि यहां पर एकर दिया है बहुत ज़्यादा पानी नहीं डालेंगे क्योंकि हम इस बैथर को बहुत ज़्यादा पतला नहीं करना है अब हम में स्वाद के वाइंड नमक डाल देंगए साथी मियांपर आधा चोटा चम्मत चीनी डाल देंगे चीनी जरूर डालीे तो यहां पर आप देख सकते हैं अच्छे से ग्राइंड कर लिया है और एक दम फाइन पेस्ट बना कर तयार कर लिया है सबी चीजों का तो अब हम इसे एक बॉल में निकाल देंगे अब जो ग्राइंडिंग जार में पेस्ट लगा हुआ है उसमें पानी डाल कर उस पेस्ट को भी मैंने इसमें आट कर दिया है तो फ्रेंट्स ध्यान रखेगा बहुत जादा पानी नहीं डालना है मैं आपको बार बार इस बात को बोड़े हूँ क्योंकि इसे बहुत जादा पतला नहीं करना है हमें एक बार इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे तो यहाँ पर एक से दो मिनट तक इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे तो बहुत बार ऐसा होता है कि हम रोटी सबजी खाका कर बूर हो जाते हैं या फिर तेल मसाला खाका कर बूरियत होने लगती है तो friends आप इस नास्ता को बना कर तयार कर सकते हैं जिसे बनाने के लिए हमने बिल्कुल भी तेल मसलों के इस्तिमाल नहीं किया है साथी में बहुत ही ज़्यादा हेल्दी भी बन कर तयार होता है और टेश्टी तो बहुत ही ज़्यादा लगता है ये तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, इसे मैंने अच्छे से फेट लिया है, और यहाँ पर आप बैटर की कंसिस्टेंसी देख सकते हैं, तो इसी तरह का बैटर बना कर हमें तयार करना है, बहुत ज़्यादा गाढ़ा और बहुत ज़्यादा पतला इसे हमें नहीं रखना है, अ यहां पर हमें बीना फ्लेवर वाले इनू का इस्तमाल करना है इस बात का ध्यान रखेगा और इनू डालकर एक बार हम इसे अच्छे से मिला लेंगे तो यह बहुत ही जल्दी से बैटर जो फूलने लगेगा और आप देख सकते हैं बैटर जो बहुत अच्छे से फूल गया ह तो इसे हम अच्छे से एक बार मिक्स कर लेते हैं और यहां पर नास्ता बनाते से हमें एक बात का ध्यान रखेगा फ्रेंट्स की बैटर तो आप पहले से बना कर रख सकते हैं लेकिन इनू आप तभी डालिएगा जब आपको इसे पकाना हो इनू पहले से डाल कर नहीं दालेंगे यह बहुत अच्छे से शेप ले लेता है तो यहां पर आप देख सकते हैं एक कल्ची बैटर डाल दिया है और सुरुआत में गैस का फ्ले मीडियूम टू लो के बीच कर देंगे और मीडियूम टू लो के बीच हम अपने नास्ता को पकाएंगे तो यहां पर जाली कितना बढ़ियां हमारा नास्ता बनकर तयार हो जाएगा और पकने के बाद यह बहुत अच्छे से पैन को भी छोड़ देता है तो यहां पर आप देख सकते हैं बहुत अच्छे से उपर से यह ड्राई हो गया है बिल्कुल भी इसमें चिपचिपापन नहीं है तो हमार इसके अंदर की जाली कितना बढ़ियां हमारा नास्ता बनकर तयार हुआ है एकदम जालीदार बनकर तयार हुआ है बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट बहुत ही जालीदार तो मैं आपको एक बार इसे पलट कर भी दिखा दे रही हूँ तो यहां पर आप देख सकते हैं कितना तो इसी तरह से हम बाकीके नास्ता भी बना कर नहाए कर लेंगे और इसके साथ सर्फ करने के लिए मैं यहाँ पर नारियल की और बादाम की चटनी में भगाए है फरेंडस तो वैसे तो आप इस नास्ता को अपने पसंद की चटनी के साथ सर्फ कर सकते हैं फ्रेंस लेकिन ये नारियल बादाम की चटनी के साथ हमारा नास्ता बहुत ही ज्यादा टेस्टी लगता है तो यहाँ पर आप देख सकते हैं फ्रेंस हमारी बहुत ही टेस्टी सी चटनी भी किया है और यह हमारा बहुत ही सॉफ्ट चाली-दार बहुत ही हेल्दी टेशी नास्था भी बनकर तयार गया हुग है तो फ्रेंस एक बार मेरे बताएंगे तरीके Σे आप भी इस नास्था को बनाकर जरू ठ्राय करिए आपको यह बहुत पसंद आएगा और इसी तरह के healthy tasty recipes के लिए चैनल को subscribe करना बिल्कुल मत भूलेगा मिलते हूँ आप से एक नई recipe के साथ तब तक लिए take care, bye bye and thanks for watching my video